Hi everyone, very warm welcome to YouTube channel look gorgeous by Vartika. आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ दही की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसने कि मेरा मेरी वेट लॉस जर्नी में बहुत ही ज़्यादा साथ निभाया है। दही गर्मियों में किस तरह से जमानी है ये बताने वाली हूँ आज इस वीडियो में मैं। ये सेम तरीका आप सर्दियों में फॉलो नहीं कर सकते हैं, ये गर्मियों में दही जमाने का तरीका है जिससे कि दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं लगेगी, बहुत ही स्वादिष्ट होगी, इनफैक्ट हल्की सी इसमें मिठास होगी। तो वेट लॉस जर्नी के दौरान गाय हमेशा लेना है दूध वाले भैया से और पैकेट वाला दूध इस्तेमाल नहीं करना है। कोशिश करनी है कि गाय का दूध मिल जाए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, because गाय का दूध फैट लॉस में बहुत हेल्पफुल होता है। तो यहाँ पर मैंने लगभग 500 सौ एम एल दूध लिया है, मलाई साइड कर ली है। आप ताज़ा दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं बिना मलाई उतरा हुआ। तो लगभग 500-600 एम एल दूध है यहाँ पर हमारे पास। इसको गर्म करना है, लेकिन हमें अभी दूध को उबालना नहीं है। ये दूध पहले से उबला हुआ है और अभी ये इस टाइम पर ठंडा है, तो इसको मुझे गुनगुना करना है। तो अगर आप बिल्कुल ताज़ा दूध ले रहे हैं, उसको उबाल रहे हैं, तो फिर आपको उसे बाद में थोड़ा ठंडा करके फिर इस्तेमाल करना होगा। या फिर अगर आप इस तरह से ठंडा दूध लेते हैं तो उसको गर्म कर लीजिए, हल्का सा गर्म करना है दो चार मिनट के लिए, और फिर आ, अपनी साफ़ फिंगर को डिप करके चेक कर लें कि ज़्यादा गर्म तो नहीं है, बस हल्का हल्का गर्म है, यानी कि वो परफेक्ट टेम्परेचर है गर्मियों में दही जमाने के लिए। जब आपको हल्का सा गर्म लगे दूध, उस टाइम पर आप गैस बंद कर दें। पहले की घर में रखी हुई दही होगी तो उसमें से एक तिहाई चम्मच, आपको जो खाने वाला चम्मच होता है, एक तिहाई चम्मच दही का लेना है। स्टील के लोटे में आप इस तरह से ले सकते हैं, स्टील के बर्तन ही अच्छा रहेगा क्योंकि वो कोई नुकसान नहीं करता है, प्लास्टिक का बर्तन हमें यूज़ नहीं करना है। तो वो एक तिहाई चम्मच दही को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और उसके अंदर हमने जो हल्का गुनगुना दूध है वो ऐड कर दिया है। अब चम्मच से अच्छे से आप मिला लें और अगर आप चाहें तो और भी अच्छे से इस दही वाले खट्टा लगाए हुए दूध को फेंट सकते हैं। उसके लिए आप सेम पैन में और अपने लोटे में इस तरह से बार-बार दही दूध को मिक्स कर सकते हैं ताकि हल्की सी झाग बन जाए। तीन चार बार आप ऐसा करेंगे तो थोड़ी झाग बन जाएगी, जिससे कि दही और भी ज़्यादा अच्छी जमने में मदद मिलती है। तो इस तरह से हमारा दही का जो दूध है ये रेडी हो गया है, खट्टा दूध में लग गया है। हल्का सा खट्टा लगाया है ताकि दही हमारी खट्टी ना जमे। गर्मियों में बहुत ही आसानी से जम जाती है। हम पूरी प्लेट से नहीं ढकेंगे, इस तरह की छलनी से हमें ढकना है ताकि ज़्यादा हीट भी ना हो और दही खट्टी ना जमे। तो छलनी से ढकने पर ही गर्मियों में दही स्वादिष्ट जमती है। लगभग छः घंटे के बाद आप छलनी को हटा दें आपकी दही जम करके तैयार हो जाएगी। छः घंटे के बाद फिर आप दही को फ्रिज में रख सकते हैं और फिर आप दो तीन दिन के लिए कंज्यूम करेंगे तो भी बिल्कुल खट्टी नहीं रहेगी। एंड फिर बाद में जब खट्टी हो जाती है दही तो कढ़ी बनाने में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब ताज़ी दही है तो इस तरह से मैं ऐसे ही दही खाती थी अपनी वेट लॉस जर्नी में, या तो ब्रेकफास्ट के दो घंटे के बाद या फिर लंच के दो घंटे के बाद। एक कटोरी दही खा लेती थी मैं, या फिर समटाइम्स मैं नमकीन लस्सी बना लेती थी दही की मदद से। तो मुझे वेट लॉस जर्नी में डेफिनेटली दही ने बहुत ज़्यादा साथ दिया है। दही के बहुत ही ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। गुड बैक्टीरिया इंट्रोड्यूस करता है हमारे गट में, चाहे वेट गेन की जर्नी पे हो, चाहे लॉस की जर्नी पे हो, चाहे वेट मेंटेनेंस की जर्नी पर हो। दही हमारी स्किन के लिए, हेयर के लिए बहुत ही अच्छी होती है, ओवरऑल हेल्थ के लिए। तो डेफिनेटली दही को अपनी डाइट में इंक्लूड ज़रूर करें। makhan kaise बनाना है Gaay k dudh se, उसकी रेसिपी का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ज़रूर चेकआउट करें। Thank you so much for watching. मैं मिलूंगी आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। Look gorgeous, live healthy, stay blessed.